नमस्कार, आईरवेदा फ्री हेल्थ इंशुरेंस में आप सभी का स्वागत है Water Principles Series के Continuation में आज हम बात करेंगे भोजन के साथ पानी के नियम भोजन के पहले पानी पीना, भोजन के मध्य में पानी पीना या अंत में पानी पीना Means Water Drinking with Respect of Food तो चलिए शुरू करते हैं As a quick reminder, जैसे मैंने आपको पहले बताया कि जो आहारिया डाइट हम लेते हैं उसमें food या beverages जो liquid part है यानि जो भी हम खाते हैं या पीते हैं वो सभी हमारे आहारिया डाइट के अंतरगत आता है इसी हारिया डाइट से हमको nutrients हमारी body के लिए जो आवशक nutrients हैं वो मिलते हैं ऐसे 6 basic nutrients होते हैं जिसमें पहला है water जो की most essential nutrient होता है then carbohydrate, fats, proteins, vitamins and minerals तो इनको हम separately नहीं लेते हैं जो food item हम लेते हैं या एक balanced diet से इन nutrients की शरी में पूर्ती होती है या ये हमें मिलते हैं अब जब हम भोजन के साथ पानी पीने के नियमों की बात करते हैं तो water का क्या role है तो जब digestion की बात करते हैं भोजन की पाचन की बात करते हैं तो दो प्रकार का digestion होता है पहला होता है mechanical digestion और दूसरा होता है chemical digestion Mechanical Digestion का मतलब होता है जैसे मुँव में जब हम food को चबाते हैं यानि कि उसको हम बड़े particle को छोटे particle में चबाने का कारे कर रहे हैं तो वो Mechanical Digestion होता है Chemical Digestion का मतलब है जब उसमें enzymes और जो digestive juices से जो पाचन होता है वो Chemical Digestion के अंतरगत आता है तो Chemical Digestion जब होता है तो जो enzymes होते हैं वो बड़े food particle को या जो macronutrients होते हैं उनके जो bond होते हैं उनको breakdown करने के लिए water का योज़ करते हैं और इस process को hydrolysis कहते हैं जिसमें की water का प्रयोग होता है अब बात करते हैं आयरवेद के अनुसार भोजन के समय पानी पीने के क्यानियम है तो सहिताओं में बताया गया है भोजन काल में अन खाने से पूर्व यदि आप पानी पी लेते हैं तो अगनी मान्दे होता है और शरी में क्रिष्टा आती है तो देखिए ऐसा क्यों होता है जब भोजन का काल होता है तो आपकी जो body है उसमें digestive juice से जो है वो निवर्व होती है उस समय यदि आप एकदम से पानी पी लेते हैं तो जो digestive juices होते हैं वो dilute हो जाते हैं यानिकि उनको जो digestion power है वो कम हो जाती है जो आपकी पाच का अगनी है जो अगनी है वो पानी से बुझ जाती है जिसकी वज़े से अगनी मान्दे होता है इसके अलावा क्रिष्टा क्यों होती है क्योंकि जो stomach है आप उसको water से feel करें तो जो आपका satiation center है brain में वो बोलता है stop eating और eat less ठीक है तो या तो आप stomach या आमाशे को solid food से भर सकते हैं या उसको पहले liquid food से भर सकते हैं चुकि अगर आपने उसको water से feel किया है तो water में कोई calorie नहीं है तो वो कोई energy नहीं दे पाता है तो शरी में क्रिष्टा या कमजोरी होती है फिर बता है कि पूरा भोजन करने के अंत में यदि आप पानी पीते हैं तो शरी में स्थूलता या मोटापा और जो आमाशे है उसके उपर कफ की प्रद्धी होती है तो देखे क्या होता है भोजन के अंत में क्या होता है जो पूरा हमारा food हमने जो लिया होता है उसका एक सारी भूड़ी टिशू जो यता मनेगा चम वज़ेइस tut पर चाल वनेवाkte द रहे हैं सारे body tissues बनने हैं वो ठीक से नहीं बन पाते हैं और उसके वज़े से इस थूलता यानि obesity या मोटापा होता है भोजन के मध्य में पानी पीने से धातूं में समता होती है अंगों में समता होती है और अन का सुख पुरुवक पाचन होता है ऐसा कहा गया है तो देखिए जब मध्य में हम पानी या थोड़ा liquid का सेवन करते हैं तो वहाँ पर जो आमाशय में क्लेद कफ है पाच का अगनी है और जो समान वाईयू है तो जो पाच का अगनी है उसको जो concentration चाहिए जो समान वाईयू जो उसके movement के लिए चाहिए वो proper मिलता है इसे लिए वहाँ पर proper digestion होता है उत्रो उत्रत हात्वे यानि की ठीक प्रकार से digestion, assimilation and absorption होता है तो सारी जो bodily tissues है वो proper built होती है बनती है और व्यक्ति स्वस्त रहता है यहां तक हमें बात समझ आ गई है कि भोजन के पहले भी पानी नहीं पीना है भोजन के अंत में भी पानी नहीं पीना है हमको भोजन के मद्ध में या बीच में पानी पीना है अब प्रश quantity में water या liquid नहीं लेना चाहिए और ना ही ऐसा करना चाहिए कि आप बिना liquid या पानी के ही भोजन करने की आदत बना ले इसकी वज़े से indigestion की समझा आती है इसको एक दूसरे तरीके से समझते हैं जैसे अती स्थिर या अती कठोर यानि कि too dry और too hard food यदी हम लेते हैं तो ज का obstruction होता है constipation होता है शरी में त्रिप्ती नहीं मिलती है जो भोजन का कफ की रोग जैसे प्रतिशाय है कफ कोल्ड नजला है डायबिटीस प्रमेह अभिश्यंद शही में भारीपन या आलस बना रहता है पाचन ठीक से नहीं होता है जो अगनी बल या डाइजेस्टिव पावर है वो कम हो जाती है अब आपके दिमाग में प्रश्ण आ रहा होगा क भोजन के साथ बहुत ज़्यादा पानी या बहुत कम से क्या समझें तो अगेन आयरवेद का थम रूल है एवरिवन इस डिफरेंट एवरिवन नीट सार डिफरेंट सो आप इंडिजुल अप्रोच हमको यहाँ पर प्रयोग करनी पड़ेगे तूसरा देखे आयरवेद में बताया है कि जब आप भोजन करते हैं तो आमाशे के जो वन थर्ड पार्ट है वो आपको सोलिट फूड से वन थर्ड पार्ट जो है वो लिक्विट फूड से और जो वन थर्ड पार्ट है वो हमको वातिया वाईयो के लिए खाली छोड़ना चाहिए यह एक रूल है कि इसस प्रकर्ति के लोग हैं उनको पानी या जो भी लिक्विड आप मध्धे में लेते हैं वो कम से कम लेना चाहिए 50 ml उनको प्रयोग करना चाहिए वाद प्रकर्ति के जो लोग हैं उनकी अगनी विशम रहती है तो उनको 100 ml तक कोई भी लिक्विड या जो वाटर है वो भोजन के मद्धे में ले सकते हैं पित्थ प्रकर्टि के लोगों की चूकी अगनी तिवर रहती है तो 150 ml तक प्रयोग किया जा सकता है हम में से बहुत लोगों में धार्ना है या हमने सुनिया पढ़ रखा होता है कि water before meal is nectar यानि कि भोजन से पहले जो पानी है वो अमरित के समान है या आपके जो body fluid है उनको replenish करता है जो जूसेज है डाइजेस्टी जूसेज है उनको encourage करता है तो देखे यहां एक बात विशेश रूप से ध्यान रखने वाली बात है भोजन के पहले पानी पीने से क्या मतलब तो भोजन के पहले यहां पर आपको 32-45 मिनिट पहले पानी पीन आपके जूसेज को अच्छे से निकालने में help करता है ऐसा नहीं आप खाना खाने बैठे हैं और उसी टाइम सबसे पहले आप पानी या कोई liquid diet ले लेते हैं इसी तरह से बहुत सारे लोग हैं जो बहुत सारी medicine उनको लेनी है और उसके बाद वो अपना भोजन करते हैं तो आज की वीडियो में हमने बात करी भोजन के साथ पानी पीने के नियम देखने में बहुत छोटी छोटी बाते हैं बट जब हम regular इनको अपने दिंचरिया में फोलो करते हैं तो बहुत हमारी health के लिए ये फायदे मंद होती हैं नेक्स वीडियो में हम बात करेंगे उशा पा कॉमेंट जरूर कीजिएगा मिलते हैं नेक्स वीडियो में तब तक के लिए टेक गुड केर ओफ यॉरसेल्फ बिकोज हैल्थ इस वेल्थ